So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Bank Nifty के ऊपर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस के वीडियोस अपलोड कर देती हूँ, यहाँ तक कि स्टॉक्स के ऊपर भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगे और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगी, अगर आप Nifty और Bank Nifty के अंदर ऑप्शंस के अंदर डेली दो सौ ती-, दो से तीन हज़ार तक का प्रॉफिट बनाना चाहते हो और लाइव मार्केट सपोर्ट चाहते हो तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फीस 3500 पर मंथ है और ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ 17 मार्च 2022 तक ही वैलिड रहेगा। तो इस ग्रुप के अंदर आपको बेनिफिट्स क्या मिल रहे हैं, तो डेली आपको कॉल्स तो मिलते हैं, साथ में आपको चार्ट भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है जो मैं खुद प्रिपेयर करके आपको सेंड करती हूँ, जहाँ पे कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स और कुछ इंडिकेटर्स ड्रॉ किए हुए होते हैं ताकि आपको मार्केट को समझने में भी आसानी हो सके कि अगर एक सपोर्ट ब्रेक होता है तो नेक्स्ट सपोर्ट कहाँ पे बना हुआ है और मार्केट का मूवमेंट कैसा रहेगा, ताकि आप खुद भी एनालिसिस कर सको और खुद भी ट्रेड कर सको। इस ग्रुप के अंदर आपको लाइव मार्केट सपोर्ट भी मिलता है। अगर आप कोई भी पोजीशन में फंस गए होंगे तो आपको यहाँ पे फुल गाइडेंस मिलता है। तो ये सारी चीज़ें आपको सिर्फ और सिर्फ 3500 में मिल रही हैं और ये ऑफ़र सिर्फ 17 मार्च तक ही वैलिड रहेगा। इसके बाद में आपको 4000 रुपीज़ पर मंथ पे करना होगा। तो जो भी लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो 17 मार्च से पहले ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बाद जल्दी ये ऑफ़र आपको नहीं मिलने वाली और सीट्स भी बहुत ज़्यादा कम हैं। तो आज ही प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। पेमेंट करने के लिए आपको इस यूपीआई आईडी को या फिर इस स्कैनर को स्कैन करके पैसे सेंड करना है। ये यूपीआई आईडी है और ये स्कैनर है। पेमेंट हो जाने के बाद आपको बस करना यह है कि इस नंबर के ऊपर आपको व्हाट्सएप कर देना है ताकि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर सकूं। पेमेंट का स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे भेज देना है।
तो बस इतना ही करना है, फिर आपको ग्रुप में ऐड किया जाएगा। और ये जो आप सामने पब्लिक अकाउंट देख रहे हो टेलीग्राम के ऊपर, ये मेरा ऑफिशियल अकाउंट है और इसका जो यूज़र आईडी है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, साथ में लिंक भी आपको दिया हुआ है ताकि आपको ज्वाइन करने में आसानी हो सके। और तो यहाँ पे भी मैं आपको इम्पोर्टेंट हमारे जो ट्रेड्स होते हैं उनके बारे में यहाँ पे जानकारी देती हूँ। तो देखिए मॉर्निंग में ही हमने thirty three thousand two hundred C buy किया था, जिसने फर्स्ट हमें एक डाउन मूव दिखाया और हमने फिर से लोअर लेवल्स पे कुछ और क्वांटिटीज़ परचेस की थी और फिर जाके हमने 400 और 390 पे जो लोअर साइड में हमने क्वांटिटीज़ ली थी वो हमने यहाँ पे बुक कर ली और हाईएस्ट जो बाकी की क्वांटिटीज़ थी वो हमने 420 के पास बुक कर ली थी, क्योंकि मार्केट देखिए मार्केट रिस्की था और यहाँ पे हमें बस इतना करना था कि स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स हर एक ट्रेड में से हमें निकालने थे ताकि हमारा जो है वो प्रॉफिट हो। मेरा मोटिव यही रहता है कि हम रोज़ प्रॉफिट में ही निकले, लॉस करके नहीं निकलना है। फिर प्रॉफिट हमें कितने का भी हो, वन थाउजेंड का भी हुआ तो भी कुछ बड़ी बात है, क्योंकि यहाँ पे इस मार्केट के अंदर ट्रेड करना बहुत ही ज़्यादा रिस्की होता है, तो इसीलिए हमें कुछ ना कुछ लेकर ही निकलना है। उसके बाद में मैंने fifteen thousand seven hundred P buy किया था one sixty five, one sixty पे और वन सेवेंटी फाइव पे बुक कर लिया था। तो ये हमारे ट्रेड्स थे और इसके अलावा भी मैंने कुछ ट्रेड्स और दिए थे जब मार्केट मुझे दिखा था कि यहाँ से एक बाउंस मिल सकता है, तो ऐसे हमने बढ़िया ट्रेड्स आज लिए थे जिसमें हमें बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं कल से आपको भी इतना सारा प्रॉफिट हो तो जल्दी से आज ही प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। सो आई होप कि आपको समझ में आ चुका है। अभी चालू करते हैं Bank Nifty का एनालिसिस। तो Bank Nifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है? 33,158 के पास Nifty बैंक आज बंद हुआ है। तो आज Nifty बैंक ने हमें 32,150 के सपोर्ट से एक बाउंस दिखाया, एक शॉर्ट कवरिंग रैली जो है वो आज हमें देखने को मिली Nifty और Bank Nifty के अंदर भी। और Nifty बैंक जो है वो हमें आज 33,000 के ऊपर बंद होता हुआ दिख रहा है। वैसे मैंने आज कहा था आपसे कि अगर Nifty बैंक ये लो ब्रेक करता है, कल का लो ब्रेक करता है, तो यहाँ से डेफिनेटली Nifty बैंक हमें 31,500 एंड 32,000 की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। और अगर इस लो के नीचे क्लोजिंग मिलती है तो यहाँ से 30,000 के रास्ते जो है वो Nifty बैंक के लिए खुल जाते हैं। तो आज की अगर बात करें तो आज का जो हाई था वो 33,263 के पास था और जो आज की ओपनिंग थी वो 32,531 के पास थी। तो Nifty बैंक ने आज डेली चार्ट के ऊपर एक पॉजिटिव कैंडल फॉर्म की है, एक बुलिश कैंडल फॉर्म की है और 200 पॉइंट्स चढ़ के आज Nifty बैंक बंद हुआ है। तो अभी इससे आगे क्या, तो देखिए Nifty ने कल का लो तो ब्रेक कर लिया है आज। अभी अगर देखें तो Nifty अगर Nifty बैंक 33,000 के ऊपर सस्टेन कर लेता है, क्लोजिंग बेसिस के ऊपर मैनेज करता है 33,000 का लेवल होल्ड रखना, तो यहाँ से एक पुल बैक रैली हम लोग देख सकते हैं टुवर्ड्स 34,000 एंड 34,800, यानी कि इस जोन में हमें Nifty बैंक फिर आता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि 33,000 का लेवल क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड हो। इंट्राडे की बात करें तो इंट्राडे में देखिए अभी Nifty बैंक 33,000 का लेवल अगर ब्रेक करता है तो यहाँ से फिर से डाउन साइड के लिए 32,500 एंड 32,300 की तरफ Nifty बैंक हमें गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है 32,900 या फिर 850 के तरफ तो फिर से आज Nifty बैंक हमें 32,000 का सपोर्ट टेस्ट करता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि अभी तक Nifty बैंक ने 32,000 का सपोर्ट टेस्ट नहीं किया है। आज 32,150 के सपोर्ट से ही हमें एक पुल बैक रैली जो है वो देखने को मिली थी। ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें Nifty बैंक का तो कॉल साइड में सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमें बना हुआ दिख रहा है वो दिख रहा है 34,000 और 35,000 के लेवल के ऊपर। कॉल राइटिंग की बात करें तो आज सबसे ज़्यादा हमें कॉल राइटिंग कहाँ पे देखने को मिल रही है, 34,000 के लेवल के ऊपर। वही 35,000 के लेवल के ऊपर भी सेकेंड हाईएस्ट कॉल राइटिंग हुई है। तो अभी अगर देखें तो Nifty bank pull back rally अगर दिखाता है तो 34,000 की तरफ हमें देखने को मिल सकती है और फर्स्ट जो रेजिस्टेंस Nifty बैंक के लिए दिख रहा है वो 34,000 की तरफ ही दिख रहा है। वही पुट साइड में अगर देखें तो पुट साइड में सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट हमें बना हुआ दिख रहा है वो 32,000 के ऊपर दिख रहा है। पुट साइड में सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग कहाँ पे हुई है तो आज हाईएस्ट पुट राइटिंग हमें देखने को मिल रही है 31,500 के लेवल के ऊपर। तो अभी अगर Nifty बैंक 32,000 का होल्ड नहीं रखता है तो डाउन साइड के लिए फिर से 1000 पॉइंट्स का फॉल हमें देखने को मिल सकता है। तो Nifty बैंक के लिए अभी जो है वो क्रूशियल सपोर्ट बना हुआ है 32,000 के लेवल के ऊपर। तो अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर, Nifty बैंक के इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स देख लेते हैं। तो यहाँ से जो फर्स्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा Nifty बैंक के लिए वो रहेगा 33,050 का लेवल, जैसे कि मैंने आपसे अभी कहा। अगर ये लेवल से नीचे ओपनिंग होती है, गैप डाउन ओपनिंग होती है या फिर ये लेवल टूट जाता है इंट्राडे में तो Nifty बैंक हमें 32,810 एंड 32,550 के तरफ गिरता हुआ दिखाई देगा। अगर गिरावट यहाँ पे नहीं रुकती या फिर गैप डाउन ओपनिंग होती है 32,800 900 की तरफ तो यहाँ से डाउन साइड के लिए Nifty बैंक हमें 32,310 का सपोर्ट भी टेस्ट करता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट जो रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा 33,310 का लेवल।
अगर ये रेजिस्टेंस पार कर लिया Nifty बैंक ने तो यहाँ से Nifty बैंक हमें 33,650 एंड 33,890 के तरफ अपना नेक्स्ट मूवमेंट देता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये अपसाइड के लिए रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे और ये सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे। तो जो भी लेवल्स यहाँ पे दिखाए हैं वो अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। सो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूज़फुल है उन सब के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.